कि ओल्दे इंफर्मेशन प्रवाइट ओन दिस चैनल इस कलेक्टेट थू माय और रिसेर्च विडियो आप फ़र एनी फाइनल्सियल एडवाइज ओन आवर चैनल तो सब के क्वेशन का में इस वीडियो के अंदर आपको जवाब देने वाला हो तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा सबसे पहली बाद यदि आप क्रिप्टो ओफिशल कम्यूनिटी के अंदर यदि पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना क क्यूंकि कोई भी एपलिकेशन रिलेटेड याफी क्रिप्टो यूज या फिर अपडेट के रिलेट्ट आपको सब्से पहले इंफॉल्मेशन हमारी इस चैनल पर बिलती रहेगी तो चलिए वीडियो शुरुवात करते हैं सबसे पहले बिटमाट आप्लिकेशन को ऑपन कर होते हैं तो सबसे पहले लोगों का यह problem होता है कि मेरा automatic ही login disable हो गया तो इनके लिए पहले आपको update करना पड़ेगा यहाँ पर देखिए मैं update नाव पर क्लिक कर देता हूं maximum लोग update लेटर पर क्लिक कर देते हैं लेकिन हम अभी इसको अपडेट कर लेते हैं ताकि जो भी इस issues हो रहे हैं उसके बारे में आसली से आप लोगों को बता पाए तो हम यहाँ पर लिख देते हैं bitmart चलो bitmart लिख दिया है और इसको अपडेट कर देते हैं अब देख सकते हैं 95% 98% हो चुके हैं और जस्ट इंस्टोलिंग हो रहा है इसको हम एक सेकेंड के अंदर ओपन करते हैं कि चलो ए ओपन का ओप्षिन आ चुका है सिंपली सी ओपन वाले ओप्षिन पर क्लिक करते हैं इस वीडियो को आएंड तक जब देखना है और स्क्रीन को यह आप HD में नहीं देख रहें तो आप HD में कर लेना शायद आपको स्क्रीन अच्छी ना दिख रही हो तो देखिए अभी इस तरह का इसका एंटरफ्रेस आ चुका है और यहां पर देखिए मेरा मेल एडिया चुका है और यहां पर मेरी जूबी एसेट है वह आ चुकी है क्योंकि कि में भीक का ईप्लिकेशन अंदर इतना बड Does not know your phone में लगता हूं इसका एक ही हिजो है कि जब टाइम होता है जब इसके अंदर टाइम होता है कुछ पैसा डालनें का कुछ का ट्रेडिंग करने का तब इसका अपलिकेशन के अंदरकोई ना कोई issues चलते रहते हैं ंप के अपडेट कर लेना इस एप्लिकेशन को मैं इसको एक बार चेक कर लेता हूँ देखो यहाँ पर कुछ न्यूज वगेरे आ सकती है वहाँ पर आपको खास नजर रखनी है वह यह लोग कभी-कभी अपनी एप्लिकेशन को मैंटेनस पर रखते हैं उस पर भी आपको द्यान देना है देखिए दोस्तों यह जो पैज है ठीके मैंने आपको दुबारा बता देता हूँ यह जो आइकोन उस पर जाना है सिंपली सी यहाँ पर क्लिक करना है यहाँ पर बहुत सारे आप्शन है जैसे कि आईडी कार्ड वेरिफेकिशन यानि कि आपका जो के वाई सी उसको आपको इनेबल कर सकते हैं उसके बाद SMS authentication को आपको इनेबल कर देना है email authentication को कर देना है Google को भी कर देना है सब को आपको कर लेना है और महतों की बात यदि आप तीन से चार बार लोगिन कर रहे हैं और आपका लोगिन ही नहीं हो रहा है ठीक है तो एक से दो दिन के अंदर तो ऐसा ह सब हो जाएगा ठीक है लेकिन होता है तुरंत ही आपको अपना पासवर्ड चैंज कर देना है तो दुस्तों यह कुछ आपको मैं बताना चाहता हूं जैसे कि कि SMS ऑफन्टिकर इमेल ऑफन्टिकर और गूगल ऑफन्टिकर इस यह जो तीन चीज बहुत महत्वक्त की है बीट माट अप्लिकेशन के यूजर को और दूसरी बात की यहां से आप चेट कर सकते हैं मैं जो नेक्स्ट वीडियो लास्ट वीडियो मैंने जो बनाया था उसके अ अप्लिकेशन के अंदर मिल जाएगा और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा वजी रेक्स अप्लिकेशन के बारे में काफी अच्छी अप्लिकेशन है इंडियो यूजर मैक्सिमम लगबग 80% लोग वजी अप्लिकेशन को फिलाल यूज़ कर रहे हैं यदि आप से काफी अच्छी अप्लिकेशन है तो इस अप्लिकेशन को अभी डाउनलोड कीजिए मेरा कूपन को भी आपको मिल जाएगा आपको 50 रुपीज का कोईन भी मिल जाएगा तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बोक्स में ज़रू बताइए हमारी चैनल पर यदिया पह से कुए लगा झाल इस कुए लगा जॉपीज का कुए वगा संका।